नमस्कार दोस्तों, मैं विजयपाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel simple maths for you में। आप सभी का फिर से स्वागत है एक बार आपके अपने channel simple maths for you में। और आज का जो वीडियो है वो पटवार परीक्षा की जो तैयारी है उसके ऊपर आधारित है। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस चैनल का उद्देश्य है mathematics की नॉलेज को आप सभी तक पहुंचाने के लिए, और आप सभी के सहयोग से इस काम में हम कामयाब भी हुए हैं और आगे और भी कामयाब होंगे। आज का जो लेसन है वो छठा लेसन है। पहले पांच हमने इस पे पटवार परीक्षा की तैयारी पे लेसन किए हैं। आज का टॉपिक है सरल ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का सूत्र। पिछले वीडियो में हमने सरल ब्याज क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, बिल्कुल बारीकी से जाना था। और आज हम उसके सूत्र देखेंगे कि क्या सूत्र होते हैं, कैसे उनको कैलकुलेट करते हैं, और एक उदाहरण के थ्रू भी हम इनको समझेंगे। ठीक है, तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि आप पटवार परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, और यदि आप किसी अन्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें सरल ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज टॉपिक है तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए, फुल आवाज़ में देखिए, बिल्कुल ध्यान से देखिए। कहीं भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिए और अपना ये जो टॉपिक है इसको क्लियर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> देखिए, हमने सबसे पहले हम लेते हैं सरल ब्याज को। हमने कल पढ़ा था कि सरल ब्याज या चक्रवृद्धि ब्याज में तीन टर्म होती हैं। क्या होती है? तीन टर्म, तीन बातें होती हैं। पहला होता है मूलधन। क्या होता है पहला? मूलधन। मूलधन को बोलते हैं प्रिंसिपल वैल्यू, जो धन हम उधार लेते हैं वो। ठीक है। एक होता है दर यानी रेट, यानी किस दर से ब्याज की गणना की जाती है, कितने परसेंट की दर से ब्याज उस पर जोड़ा जाता है, उसको हम बोलते हैं दर। ठीक है। एक होता है समय। समय का मतलब है कि जो हम पैसे उधार लेते हैं ब्याज पे, वो कितने समय के लिए लेते हैं, एक साल, दो साल, ये सब चीज़ें हमें पता होती है। ठीक है, ये तीन चीज़ें होती हैं। इसके अलावा उसके बाद जो रुपए का किराया लगता है उसे हम ब्याज कहते हैं, आई और इंटरेस्ट। और उसके बाद जो कुल रकम दी जाती है उसे हम बोलते हैं मिश्रधन ए। क्या बोलते हैं? मिश्रधन ए यानी अमाउंट। ठीक है, अब जो सूत्र हम पढ़ेंगे, सूत्र में देखिए हम मूलधन भी लिख सकते हैं या पी भी लिख सकते हैं। इंग्लिश में लिखेंगे तो पी और वैसे लिखेंगे तो मूलधन। तो कोई भी लिखा हुआ हो आपको समझना है वही चीज़ होती है, चाहे दर लिखें चाहे आर लिखें, समय लिखें चाहे टी लिखें, बस शॉर्ट में लिखने के लिए हम उसको P R T I A इनकी फॉर्म में लिखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एस आई का फॉर्म, एस आई का सूत्र। एस आई का मतलब होता है simple interest. एस आई का मतलब क्या होगा? Simple interest, यानी ये किसका सूत्र है? सरल ब्याज का सूत्र है, सरल ब्याज। तो सरल ब्याज का सूत्र हम देखेंगे सबसे पहले। देखिए सरल ब्याज का जो सूत्र है वो होगा एस आई यानी सरल ब्याज बराबर P into T into R बट्टे में सौ।
ये simple सा सूत्र है सरल ब्याज का या साधारण ब्याज का, ठीक है। अगर इसी सूत्र को हम हिंदी में लिखें तो हम लिखेंगे साधारण ब्याज, साधारण को मैंने सा लिखा है, मूलधन को मूल लिख सकते हैं, टी को समय लिख दो, दर पहले लिखो चाहे समय लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आर को दर लिख दिया, टी को समय लिख दिया, इंटू में सौ, तीनों की गुणा ही है, इसलिए पहले आप किसे लिख रहे हो उससे आपको आपके इस सूत्र पे या इस सूत्र से आने वाले उत्तर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए आप पहले किसी को भी लिख सकते हो। ये सूत्र होता है किसका, साधारण ब्याज का, simple interest का। इंग्लिश में भी आप लिख सकते हो, हिंदी में भी, और दोनों में ही आप याद रखो सेम सूत्र है, आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। ये हो गया हमारे पास साधारण ब्याज का सूत्र। उसके बाद हम चलते हैं मिश्र धन का सूत्र, यानी यदि हमें मिश्र धन निकालना हो, मिश्र धन, तो मिश्र धन का जो सीधा सा फॉर्मूला होता है वो होता है मूलधन प्लस ब्याज, ठीक है ना। यानी आपके पास जो मूलधन है पी, उसके अंदर यदि आप ब्याज जोड़ दोगे तो आपके पास किसका सूत्र आ जाएगा, मिश्र धन का। और ब्याज कहाँ से निकालोगे, इस सूत्र से ब्याज निकाल के, यदि आपसे मिश्र धन पूछा है तो इसको इसमें जोड़ दो, यदि मिश्र धन नहीं पूछा तो आप सीधे ब्याज निकालो, और यदि मिश्र धन पूछा है तो आप ब्याज निकाल के उसको मूलधन में जोड़ दो, तो वो आपके पास क्या आ जाएगा, मिश्र धन। ये आपको दोनों सूत्र याद रखने हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम Compound Interest की तरफ, यानी चक्रवृद्धि ब्याज की तरफ। चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि हम इसे लिखते हैं सी आई। सी आई का मतलब होता है Compound Interest, Compound Interest, ठीक है। अब यहाँ पर Compound Interest का क्या फॉर्मूला होगा, ये फॉर्मूला जो है वो थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा कठिन भी है उससे। P into one plus R बटे सौ की पावर टी माइनस पी, ये है हमारे पास Compound Interest का सूत्र। यहाँ पर देखिए साधा चक्रवृद्धि ब्याज, इसको यूं भी लिख सकते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर पी की जगह मूलधन इंटू वन प्लस आर की जगह दर बटे में सौ की घात समय और माइनस मूलधन, ठीक है। अब यहाँ पर आप ये देखिए कि दर की घात में समय है, यानी समय जितना ज़्यादा होगा ये दर उतनी क्या होती जाएगी, हर बार जुड़ के दर बढ़ती जाएगी ब्याज के साथ, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। हर बार ब्याज पे भी ब्याज लगता जाता है, इसीलिए इसका सूत्र थोड़ा सा अलग है, ठीक है। ये सूत्र आपको याद रखना है, और ये जो सूत्र है ये आपको डायरेक्ट याद रखना है। इसका डेरिवेशन ये कैसे आया वो एक, वो आपके काम की बात नहीं है, आपको ये डायरेक्ट ही सूत्र याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर यदि मिश्र धन पूछा जाए, क्या पूछा जाए, मिश्र धन, यदि यहाँ पर मिश्र धन पूछा जाए तो मिश्र धन ए, अब यहाँ पे ध्यान से देखिए ब्याज के सूत्र में क्या था कि आगे माइनस मूलधन था, क्या था, माइनस मूलधन, यानी कि ये जो था ब्याज, ठीक है, वो उसमें या ये जो ब्याज का सूत्र है इसमें ये पूरा पहले वाला मिश्र धन है, और मिश्र धन में से मूलधन हटा दिया तो आपके पास क्या बचेगा, ब्याज। यानी मिश्र धन का जो सूत्र है, मिश्र धन का जो सूत्र है वो यहाँ पे क्या आएगा, वो सीधे सीधे यहाँ पे ये आएगा, मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ की घात समय माइनस सॉरी माइनस मूलधन नहीं आएगा तो वो मिश्रधन का बन जाएगा। यानी सूत्र वही है, यदि आप आगे माइनस मूलधन नहीं लगाओगे तो ये मिश्रधन का सूत्र है, और अगर आप आगे माइनस मूलधन लगा दोगे तो वो ब्याज का सूत्र बन जाएगा। ठीक है, इस बात को थोड़ा सा समझना कैसे। देखिए मिश्रधन का कॉमन फॉर्मूला था मूलधन प्लस ब्याज। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं ब्याज का फॉर्मूला निकालूं, यानी इस सूत्र से अगर मैं ब्याज का फॉर्मूला निकालना चाहूँ तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ब्याज बराबर मिश्रधन को यहीं पर रहने दो, मूलधन को उधर भेज दो, ब्याज बराबर मिश्रधन माइनस मूलधन। यानी अगर आप मिश्रधन में से मूलधन को घटाओगे तो वो आपके पास क्या आ जाएगा, ब्याज आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे देखो आपने लास्ट में मूलधन घटाया हुआ है और यहाँ पे ब्याज आपके पास आया हुआ है, इसका मतलब ये जो सूत्र है पूरा, ये जो सूत्र आपका क्या है, ये सूत्र आपका मिश्रधन का सूत्र है। तो यदि आपसे चक्रवृद्धि ब्याज में मिश्रधन पूछा हो तो आप सीधे सीधे इतना सा सूत्र लगा दीजिए, अगर आपसे ब्याज पूछा हो तो आगे माइनस मूलधन और कर दीजिए, और इस तरह से आप इनको दोनों को निकाल सकते हो। ये हो गया हमारा चक्रवृद्धि ब्याज का सूत्र। ठीक है, अब हम लेते हैं एक उदाहरण और उदाहरण के द्वारा इन दोनों को समझते हैं। देखिए उदाहरण में क्या है, कोई व्यक्ति है उसने दस हज़ार रुपये उधार लिए। कितने रुपये उधार लिए? दस हज़ार। ये सिर्फ एक उदाहरण है, संख्याएं आंकड़े सवाल में बदल भी सकते हैं। कितने रुपये उधार लिए? दस हज़ार। दस हज़ार रुपये में आएगा। समय की बात करते हैं तो उसने तीन वर्ष के लिए उधार लिए। हम कितना मानते हैं समय उसने तीन वर्ष के लिए उधार लिए। ठीक है, और जो ब्याज की दर है, जो ब्याज की दर है वो ठीक है, समय तीन वर्ष के लिए उधार लिए। अब जो ब्याज की दर है, ब्याज की दर हम मानते हैं कि उसने पाँच परसेंट ब्याज की दर लगाई। ये ब्याज की दर अलग अलग हो सकती है, यहाँ पर हमें वार्षिक लेनी है, अगर मासिक दी हुई हो तो फिर वो नहीं होगा, उसको पहले वार्षिक में चेंज करना पड़ेगा। तो मूलधन है दस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये उधार लिए थे, समय है तीन वर्ष, तीन वर्ष के लिए उधार लिए थे, और ब्याज की जो दर है वो है पाँच परसेंट वार्षिक। ये अब हमें दोनों प्रकार के ब्याज निकालने हैं, देखते हैं क्या होता है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे साधारण ब्याज। क्या निकालेंगे? साधारण ब्याज। साधारण ब्याज निकालने के लिए आप सूत्र लगाओगे ऐसा ही, आप हिंदी और इंग्लिश कोई भी सूत्र लगा सकते हो। मैं आप इंग्लिश का सूत्र लगा रहा हूँ क्योंकि वो लिखने में क्या होता है, आसान होता है। P into T into R. आप आर को पहले लिख सकते हो, टी को बाद में लिख सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लगाओ, पी का मतलब मूलधन, कितना है मूलधन? दस हज़ार। टी का मतलब समय, समय कितना है? तीन। आर का मतलब दर, दर कितनी है? पाँच, और बट्टे में सौ। ये जो दर के पीछे पाँच के पीछे प्रतिशत लिखा होता है, उस प्रतिशत को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, सौ का भाग दे देते हैं। अब इसको हल करो तो दो जीरो से दो जीरो क्रॉस होगी, यहाँ कितना बचा सौ, यानी सौ की गुणा तीन इंटू पाँच से, इन दोनों की आप गुणा कर दो तो तीन पाँच पंद्रह, पंद्रह इंटू सौ पंद्रह सौ, यानी पंद्रह सौ रुपये क्या बन जाएगा आपका यहाँ पे ब्याज बन जाएगा। अब ध्यान से देखो ये पंद्रह सौ रुपये ब्याज कितने का है, तीन वर्ष का है, तो हर वर्ष का पाँच सौ पाँच सौ रुपये ब्याज आपका बन गया। ठीक है, ये पंद्रह सौ रुपये आपके आ गया हमारे पास ब्याज। और यदि हम मिश्रधन निकालें, क्या निकालें, मिश्रधन यानी कि ए, तो मिश्रधन होता है मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन कितना था दस हज़ार, और ब्याज कितना है? पंद्रह सौ। तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो दस हज़ार और पंद्रह सौ, इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा? ग्यारह हज़ार पाँच सौ, यानी ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये हमारा मिश्रधन है। तीन वर्ष के पश्चात, तीन वर्ष के पश्चात हमें ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये वापस लौटाने पड़ेंगे। ये तो हुई साधारण ब्याज की गणना। अब हम एक काम करते हैं, इसी सवाल पे यानी इसी आंकड़ों पे यदि इसी दर से इतने ही समय के लिए इतना ही मूलधन यदि चक्रवृद्धि ब्याज पे लिया होता तो क्या होता? तो चक्रवृद्धि ब्याज की गणना करने के लिए हम क्या करेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज का सूत्र लगाएंगे। चक्रवृद्धि ब्याज का सूत्र हो गया सी आई बराबर मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ की घात समय माइनस मूलधन। लगाओ, मूलधन कितना है यहाँ पे दस हज़ार इंटू वन प्लस दर कितनी है यहाँ पे पाँच परसेंट बट्टे में सौ और समय कितना है तीन, तो घात में आ जाएगा तीन और माइनस मूलधन यानी कि दस हज़ार। अब यहाँ पे आप ध्यान देना, जब आप इसकी कैलकुलेशन करो तो ये जो दस हज़ार है ये तो चुपचाप बाद में घट जाएगा, आपको पहले इस पूरे की कैलकुलेशन करनी है। करिए, बिल्कुल ध्यान से करना कैलकुलेशन, क्योंकि 90% जो बच्चे होते हैं यहाँ तक सवाल सही कर लेते हैं और उसका आगे कैलकुलेशन में गलती कर देते हैं। अब यहाँ पे देखो आप हल करो, ऊपर घात है ऊपर ही रहेगी, पहले इस अंदर वाले को हल करो। तो जब आप अंदर वाले को हल करोगे तो इसके नीचे अपन रखेंगे एक, सौ और एक का एलसीएम आएगा सौ, एक का सौ में भाग दिया सौ, सौ की एक से गुणा हुई सौ, प्लस सौ का सौ से भाग दिया एक, एक की पाँच से गुणा हुई पाँच। इस तरह से एलसीएम को लेकर जब भिन्नों को हल करते हैं तो ये चीज़ आपको आती होगी, उम्मीद करता हूँ। नहीं आती होगी तो उसके लिए अलग से हमने वीडियो बनाएंगे, उसमें आपको ये चीज़ क्लियरली सिखा देंगे। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस लेवल पे पहुँचे हैं, पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको ये कैलकुलेशन आती ही होगी। अब इसको हल करो तो दस हज़ार इंटू सौ प्लस पाँच कितना हुआ एक सौ पाँच बट्टे में सौ। अब यहाँ पे देखिए घात कितनी है तीन, तो घात तीन का मतलब होता है एक सौ पाँच बट्टे सौ की कितनी बार गुणा, तीन बार गुणा। तो यहाँ पे मैंने इसकी कर दी तीन बार गुणा, ठीक है। और माइनस पीछे कितना पड़ा है दस हज़ार, ये मैंने थोड़ा सा आगे लिख दिया, आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अब इसको आप हल करो तो यहाँ पे देखो इन दो जीरो से ये दो जीरो तो कट जाएंगी, इन दो जीरो से ये दो जीरो भी कट जाएंगी, यहाँ पे एक बचा मल्टीप्लाई में हो जाएगा। अब यहाँ पे बच गया ये, तो इनको आप पाँच के पहाड़े से काटो, पाँच दूनी दस जीरो, इसको काटो पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, ये आ गया, ठीक है। अब ऊपर मेरे पास क्या बच गया एक सौ पाँच इंटू एक सौ पाँच इंटू इक्कीस और बट्टे में बीस और माइनस दस हज़ार, ये। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, इक्कीस से मल्टीप्लाई करनी है, बीस का भाग देना है, जो भी संख्या आए उसको उसमें से दस हज़ार घटा देना। देखिए ये जो संख्या है ये पॉइंटों में आएगी, दस हज़ार से ज़्यादा आएगी, उसके बाद जो भी बचे वो आपको उत्तर निकालना है।
ठीक है, मैं इसे आगे कैलकुलेशन नहीं कर रहा, आपको ये करनी है, कुछ नहीं है, simple से आपको मल्टीप्लाई करना है, बीस का भाग देना है, दस हज़ार उसमें से हटाना है। तो ये था हमारा उदाहरण। अब यहाँ पे देखिए इसका जो मान आएगा वो हमेशा इस पंद्रह सौ से ज़्यादा ही आएगा, जो हमारा ये आया था साधारण ब्याज में, उसमें हमेशा ये क्या आएगा, ज़्यादा ही आएगा। ठीक है, और इस तरह से आपको ये निकालना है। तो ये था एक एग्जाम्पल जिससे आपको चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज कैसे निकालते हैं ये पता लगा, और इसके क्या सूत्र होते हैं ये ये दोनों ही सूत्र बहुत काम के हैं। दोनों सूत्रों को आप ध्यान रखना और ध्यान रख के इसमें एक दो बार सवाल आप करके देख लेना, एक दो बार आप सवाल करोगे तो आपको अपना आप ही पता लग जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने आज वीडियो में समझाने का प्रयास किया वो आपको ज़रूर समझ आया होगा। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।